जय श्री कृष्णा भक्तों, आज मैं आप लोगों के सामने दीपावली की कहानी लेकर आई हूँ। दीपावली, दिवाली, दीपावली, यह सब एक ही त्योहार के नाम हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु ने असुर राज बलि को पाताल लोक के अधिपति बनाया था। इस पर इंद्र ने प्रसन्नता से घी के दीपक जलाकर दिवाली मनाई कि उनके स्वर्ग तथा इंद्रासन की बलि से रक्षा हो गई। दूसरी प्रथा है, एक अन्य मान्यता यह भी है कि इस दिन समुद्र मंथन से लक्ष्मी जी प्रकट हुई थी तथा विष्णु भगवान का उन्होंने पति के रूप में वर्ण किया था। और तीसरी मान्यता यह है कि इसी दिन रावण वध के बाद रामचंद्र जी अयोध्या में पधारे थे तथा उनका राज्य तिलक समारोह संपन्न हुआ था। अयोध्या दीपों से सजाई गई थी। इसी दिन राजा विक्रमादित्य ने अपना संवत चलाने का निर्णय किया था। उन्होंने विद्वानों को बुलाकर निर्णय किया था कि नया संवत चैत्र सुदी प्रतिपदा से चलाया जाए। ऐसा उल्लेख भी है कि इसी दिन आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद सरस्वती का निर्वाण हुआ था। अब आप सुनिए लक्ष्मी जी की कथा। प्राचीन काल का वर्णन है कि एक साहूकार था, उसके एक लड़की थी जो नित्य प्रति पीपल के वृक्ष की पूजा करने जाया करती थी। साहूकार की पुत्री प्रतिदिन लक्ष्मी को पीपल के पीपल के वृक्ष से निकलते देखा करती थी। एक दिन साहूकार की पुत्री से प्रसन्न होकर लक्ष्मी जी बोली, तू मेरी सहेली बन जा। इस साहूकार की पुत्री ने लक्ष्मी जी से कहा, पहले मैं अपने माता पिता की आज्ञा ले लूं, फिर आपकी बात स्वीकार कर लूंगी। साहूकार की पुत्री ने जब अपने माता पिता को सारी बात बताई तो वे प्रसन्न होकर बोले, वे तो लक्ष्मी जी हैं, यह तो हमारा सौभाग्य है बेटी, तू लक्ष्मी जी की सहेली अवश्य बन जा। दूसरे दिन साहूकार की बेटी फिर पीपल पूजने गई तो लक्ष्मी जी उसके सामने निकली। उसने हाथ जो जोड़कर लक्ष्मी जी से कहा, मेरे माता पिता ने आज्ञा दे दी है, मैं आपकी सहेली बनने को तैयार हूँ। इस पर लक्ष्मी जी ने प्रसन्न होकर साहूकार की बेटी को अपनी सहेली बना लिया। लक्ष्मी जी साहूकार की पुत्री को बड़ा प्रेम करने लगी। एक दिन लक्ष्मी जी ने साहूकार की पुत्री को अपने यहाँ निमंत्रण किया।
जब साहूकार की पुत्री लक्ष्मी जी के यहाँ भोजन करने आई तो लक्ष्मी जी ने उसे सोने की चौकी पर बैठाकर सोने के बर्तनों में अनेक प्रकार के सुंदर खाद्य पदार्थ भोजन कराए। उसे ओढ़ने के लिए एक सुंदर दुशाला भी दिया। भोजन करके दुशाला ओढ़कर जब साहूकार की बेटी अपने घर जाने लगी तो प्रेम से उसका हाथ पकड़कर लक्ष्मी जी बोली, कल मैं तुम्हारे यहाँ भोजन करने आऊँगी। साहूकार की बेटी ने आदर सहित लक्ष्मी जी से कहा, आप अवश्य आइए, यह हमारा सौभाग्य है। कहकर वह अपने घर चली आई। घर आकर लड़की उदास होकर बैठ गई। उसने लक्ष्मी जी द्वारा किए गए स्वागत सत्कार को जब अपने माता पिता को बताया तो वह बड़े प्रसन्न हुए। फिर उन्होंने लड़की से उदासी का कारण पूछा। इस पर लड़की बोली, हे पिताजी, मैं बहुत दुखी और उदास हूँ कि आज लक्ष्मी जी मेरे यहाँ भोजन करने आएँगी, पर मैं उन्हें कैसे प्रसन्न संतुष्ट कर पाऊँगी? मैं वैसा स्वागत कैसे करूँ जैसे उन्होंने मेरा किया है? इस पर साहूकार ने अपनी पुत्री से कहा, बेटी, उदास मत हो, वे तो लक्ष्मी जी हैं। हम क्या कोई भी उनकी बराबरी नहीं कर सकता। देवी देवता तो श्रद्धा प्रेम के भूखे होते हैं। अपने से जो रूखा सूखा स्वागत सत्कार बन पड़ेगा, हम करेंगे। प्रेम और आदर से हम पीछे नहीं हटेंगे। तू उदासी छोड़, घर को धो, साफ़ गोबर मिट्टी से सुंदर सा चौका बना ले। उस पर आटे से चौक पूरकर एक चौमुखा दीपक रखकर लक्ष्मी जी का नाम स्मरण कर। लक्ष्मी जी एस, लक्ष्मी जी आएँगी तब वह उसी चौकर पर बैठेंगी। चौके पर बैठने के बाद तो उनका पूजन करना। लड़की ने ऐसा ही किया। इसी समय एक चील उड़ती हुई आई। वह किसी रानी का बहुमूल्य हीरो जड़ा नौलखा हार उठा लाई थी। चील ने वह कीमती हार साहूकार की बेटी के आगे गिरा दिया। हार देखकर साहूकार की पुत्री प्रसन्न हो उठी। उसने एक सोने की चौकी और सोने के बर्तनों का भी प्रबंध कर लिया। फिर हार को एक थाल में दुशाले से ढककर रख ही रही थी कि उसी समय गणेश जी तथा लक्ष्मी जी उसके यहाँ आ गए। साहूकार की बेटी ने लक्ष्मी जी तथा गणेश जी का बड़े प्रेम और आदर से स्वागत सत्कार किया।
उसने सोने की चौकी पर बैठने के लिए कहा। लक्ष्मी जी सोने की चौकी पर बैठने से आनाकानी करने लगी। वे बोली, मैं इस पर नहीं बैठूँगी, इस पर तो राजा रानी बैठते हैं। इस पर साहूकार की पुत्री ने लक्ष्मी जी को बड़े आदर तथा प्रेम से मनाया। तब लक्ष्मी जी गणेश जी उस चौकी पर आसन ग्रहण करके साहूकार की पुत्री का आदर सत्कार ग्रहण करने लगे। दोनों ने साहूकार की पुत्री का बनाया हुआ भोजन किया। लक्ष्मी जी तथा गणेश जी साहूकार की पुत्री के प्रेम, आदर और श्रद्धा से बड़े प्रभावित हुए। उन्होंने साहूकार की पुत्री को धन संपत्ति से भर दिया। लक्ष्मी जी तथा गणेश जी की कृपा से साहूकार के घर धन संपत्ति से भरकर परिपूर्ण हो गया। हे लक्ष्मी जी, जैसे आप साहूकार की पुत्री की चौकी पर बैठी और धन संपत्ति से भर दिया, वैसे ही सबके घर पर बैठना, हम पर भी अपनी कृपा करना। प्रेम से बोलो श्री लक्ष्मी जी, विष्णु जी, गणेश जी, कुबेर जी, सरस्वती जी की जय। भक्तों, इसी प्रकार हमेशा हमें, आपको, हर किसी को भगवान को सदा भाव के साथ पूजना चाहिए। भगवान धन के लोभी नहीं होते, वह तो हमें धन देते हैं। लक्ष्मी जी ने जैसे साहूकार की बेटी को धन दिया, क्योंकि क्योंकि उसने लक्ष्मी जी को प्रेम और आदर के साथ पूजा, गणेश जी को आदर के साथ पूजा, ना कि उसने महंगे तोहफे को उनके सामने रखा। वह तो यह सोच रही थी कि मैं जैसे उन्होंने मेरी आदर सद्भाव में कोई कमी नहीं करी, वैसे ही मैं भी ना करूं। परंतु जब उसके पिताजी ने उसको समझाया तो वह समझ गई। इसीलिए कहते हैं भक्तों, भगवान को सदा प्रेम दो, वो आपके घर को धन धान्य से भर देंगे। दीपावली का त्योहार जिस किसी के घर में भी धन ना हो, वह लक्ष्मी जी को उस त्योहार पर मना सकता है और अपनी की गई किसी न किसी गलती पर पछतावा करते हुए उनको मनाएं तो लक्ष्मी जी जरूर प्रसन्न होंगी। बोलो जय हो लक्ष्मी माता की, जय हो विष्णु जी की, जय हो गणेश जी की, कुबेर जी की जय हो, सरस्वती की जय। बोलो सनातन धर्म की जय।